नो नेक्स्ट हम पढ़ेंगे स्टेप्स टू स्प्रेड धम्मा, ठीक है, कि वो कौन-कौन से स्टेप्स थे जो अशोका ने फॉलो किए धम्मा को स्प्रेड करने के लिए, ठीक है। कि जो अशोका जो नाम था, अशोका जो नाम है और जो था वो सिर्फ इंडियन हिस्ट्री में ही पॉपुलर नहीं है, बल्कि वो जो है वो ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है वो फेमस है। सिर्फ इंडियन हिस्ट्री में ही नहीं है अशोका का नाम, वो वर्ल्ड की हिस्ट्री में जो है पॉपुलर है, ठीक है। क्योंकि उनके लगातार वो, वो इसी कोशिश में रहते थे कि बुद्धिज़्म को कैसे दुनिया का मोस्ट पॉपुलर रिलीजन बनाया जाए, ठीक है। तो इसके लिए उन्होंने कुछ स्टेप्स फॉलो किए थे, ठीक है। सबसे पहले स्टेप जो आ जाता है उनका, वो आ जाता है पर्सनल एग्जाम्पल, ठीक है। अब जैसे हमें अगर दूसरों को हमें कोई भी काम करने के लिए कहना है या किसी चीज़ को फॉलो करने के लिए कहना है, तो उसके लिए पहले हमें खुद को उस चीज़ को फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। तो वैसे ही अशोका ने भी किया। अशोका ने क्या किया, सबसे पहले खुद जो थे वो बुद्धिज़्म के प्रिंसिपल्स को फॉलो किया और then उसके बाद वो एक, वो लोगों के सामने खुद एक एग्जाम्पल बन के आए, ठीक है। उन्होंने खुद की एग्जाम्पल जो थी वो लोगों के सामने, अपनी एग्जाम्पल लोगों के सामने पेश की, ठीक है। उन्होंने क्या किया था, उन्होंने अपनी जो पुरानी लग्जरियस लाइफ थी, जो पुरानी उनकी जो ऐशोआराम की ज़िंदगी थी, उन्होंने क्या किया, उसको छोड़ दिया, ठीक है। Gave up his luxurious life, ठीक है। उन्होंने अपनी जो लग्जरियस लाइफ थी उसको भी, उसको छोड़ दिया था। उसके बाद उन्होंने और क्या छोड़ा, स्टॉप्ड हंटिंग, शिकार करना भी उन्होंने क्या किया था, छोड़ दिया था, ठीक है। Then renounced the policy of warfare, renounced the policy of कि लड़ाई झगड़ा जो था, वार वगैरह की जो पॉलिसी थी उनकी, उसको भी उन्होंने छोड़ दिया था। रिनाउंस्ड होता है त्याग करना, ठीक है, उस पॉलिसी को भी उन्होंने छोड़ दिया था। और ये सब चीज़ें जब ये सब कुछ उन्होंने किया तो इससे जो थी वो पब्लिक बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हुई और उन अशोका से बहुत ज़्यादा प्रभावित भी हुए लोग, उनकी इन पॉलिसी से इम्प्रेस भी हुए और उन्होंने भी क्या किया, कुछ लोगों ने बुद्धिज़्म जो रिलीजन था उसको अडॉप्ट कर लिया, ठीक है। Then second क्या आ गई, सेकंड स्टेप उन्होंने क्या लिया, पिलग्रिमेजेस। पिलग्रिमेजेस आ गई, तीर्थ यात्रा, ठीक है, तीर्थों पे जाना। तो अशोका क्या करते थे, अशोका जो थे वो बुद्धिज़्म को स्प्रेड करने के लिए वो क्या करते थे, हॉली प्लेसेस पे, तीर्थ यात्रा पे जाते रहते थे, ठीक है, टूर पे जाते रहते थे। और उनके टूर कोई ऐसी वैसी जगहों पे नहीं होते थे, वो हॉली प्लेसेस पे अपने टूर्स को ऑर्गेनाइज करते थे और वहाँ जाके वो क्या करते थे, लोगों को बुद्धिज़्म के बारे में बताते थे और उनसे उस धर्म को अडॉप्ट करने के लिए कहते थे, उनको बुद्धिज़्म की, लोगों को बुद्धिज़्म की इम्पोर्टेंस के बारे में बताते थे, ठीक है। Then third step उनका क्या था, appointment of appointment of Dhamma Mahamattas, ठीक है, जो अभी हमने पढ़ा। थर्ड स्टेप उन्होंने क्या किया था, धम्मा महामताज की अपॉइंटमेंट की थी, उनको अपॉइंट किया था। धम्मा महामताज क्या थे, उनके ऑफिसर्स थे जो क्या करते थे, एक जगह से दूसरी जगह जाकर, दूसरे दूसरे कंट्रीज़ में जाकर वो क्या करते थे, लोगों को बुद्धिज़्म की इम्पोर्टेंस के बारे में बताया करते थे, ठीक है। वो लोगों को क्या बोलते थे कि वो क्या करें, अपनी लाइफ जो है, ठीक है, कि वो लोगों को क्या बोलते थे कि वो क्या करें, अपनी लाइफ जो है वो according to the principle principles of Buddhism, कि लोग क्या करें, अपनी लाइफ जो है बुद्धिज़्म के प्रिंसिपल्स के अकॉर्डिंग ही फॉलो करें, ठीक है। वो क्या करें, लोगों को कुछ आर्म्स वगैरह, आर्म्स वगैरह दें, आर्म गिविंग, आर्म्स गिविंग, ठीक है, लोगों को कुछ दान वगैरह दें, ठीक है, उनमें सच्चाई होनी चाहिए। वही प्रिंसिपल्स जो हमने पहले पढ़े कि लोगों को क्या है, उनमें सच्चाई होनी चाहिए, प्योरिटी होनी चाहिए, पवित्रता होनी चाहिए लोगों में। वो क्या करें, बड़ों के प्रति जो है वो रिस्पेक्ट दें, अपने टीचर से की रिस्पेक्ट करें, अपने पेरेंट्स की रिस्पेक्ट करें, बुज़ुर्गों की रिस्पेक्ट करें। ये सब क्या थे, उनके प्रिंसिपल्स थे जो वो चाहते थे कि लोग जो हैं अपनी रेगुलर लाइफ में क्या करें, उन प्रिंसिपल्स को फॉलो करें, ठीक है।
और जो लास्ट स्टेप था उनका वो था, और जो लास्ट स्टेप था अशोका का वो था फॉरेन मिशन। ठीक है, इसमें वो क्या करते थे, वो अपने जो मिशनरीज थे उनको वो डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में भेजते थे। ठीक है, किसके लिए? बुद्धिज़्म को प्रोपोगेट करने के लिए। ठीक है, अपने धर्म को प्रोपोगेट करने के लिए वो क्या करते थे, अपने मिशनरीज को अदर कंट्री में भेजते थे। और वो कंट्रीज़ कौन सी थी? नेपाल, श्रीलंका, बर्मा, सीरिया और इजिप्ट। ठीक है, इन कंट्रीज़ में वो क्या करते थे, अपने ऑफिसर्स को, अपने मिशनरीज को भेजते थे। किस लिए? अपने धर्म को प्रोपगेट करने के लिए। ठीक है, उन्होंने क्या किया था, अपनी डॉटर जिसका नाम क्या था, संघमित्रा, संघमित्रा, उसको उन्होंने कहाँ भेजा था? उनकी जो डॉटर थी, ये डॉटर संघमित्रा, और उनका जो सन था, सन जिसका नाम था महेंद्र। ठीक है, उन्होंने अपने सन को और डॉटर को कहाँ भेजा था? श्रीलंका में भेजा हुआ था। कहाँ भेजा था उनको? श्रीलंका में भेजा हुआ था। किस लिए? टू प्रोपगेट द बुद्धिज़्म. ठीक है, कि वो क्या करें, वहाँ जाके बुद्धिज़्म धर्म को जो है स्प्रेड करें। ठीक है, और इस तरह से जो था बुद्धिज़्म फॉर एंड वाइड, मतलब ऑल ओवर द वर्ल्ड जो था वो स्प्रेड हो गया। So this is all about the Ashoka's Dhamma, कि अशोका धम्मा क्या था। ठीक है, अशोका धम्मा क्या था, these are the teachings of the Buddhism. ठीक है, जिनको अशोका ने all over the world spread किया। ठीक है, with the help of different steps, कुछ स्टेप्स को फॉलो करके उन्होंने क्या किया, बुद्धिज़्म की जो टीचिंग थी उनको स्प्रेड किया all over the world. Okay, thank you.